नमस्कार, नहीं welcome you all to study IQ. मैं हूं PRASHANTDHAWAN। नाउ कितनी अजीब बात है, आप सोच कर देखिए कितनी ज्यादा अजीब बात है एक ऐसे टाइम में जब ईरान और इसराइल के बीच में टेंशन पीक पे है, ईरान की तरफ से धमकी आ रही है कि ये बहुत ही जल्द न्यूक्लियर वेपन्स बना देंगे। अचानक से News आती है कि ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया है। और मैं आपको ये बता दूं, पॉसिबिलिटी है, अभी तक कुछ कंफर्म हुआ नहीं है कि ये मर गए हैं ये जिंदा हैं, मगर पॉसिबिलिटी है कि ईरान में एक बड़ा रिजीम चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख पाओगे helicopter in convoy carrying Iran president Ebrahim Raisi. Now again, हम यहाँ पे सुप्रीम लीडर की बात नहीं कर रहे, जो सुप्रीम लीडर है वो सेफ है, मगर ईरान के जो प्रेसिडेंट है रईसी, ये हेलीकॉप्टर में ट्रैवल कर रहे थे और ईरान का जो सरकारी मीडिया है उसने ये रिपोर्ट किया है कि देखिए हार्ड लैंडिंग हुई है और हमें पता नहीं है अभी कि ईरान के प्रेसिडेंट कहाँ पे है, कोई भी अभी हम कनेक्शन एस्टैब्लिश नहीं कर पा रहे। नाउ हमें एज इंडियंस पता है कि जब हेलीकॉप्टर की हार्ड लैंडिंग की बात की जाती है तो खराब News की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। आपको याद होगा जब पूर्व सीडीएस जनरल बिपिन रावत साहब का हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, उस टाइम भी हेलीकॉप्टर हार्ड लैंडिंग, ये जो वर्ड्स हैं ये काफ़ी एक्सटेंसिवली यूज़ किए गए थे। और यहाँ पे आप देख पाओगे ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं इनका एक हेलीकॉप्टर का कॉन्वॉय जा रहा था, तीन हेलीकॉप्टर थे, उनमें से एक हेलीकॉप्टर क्रैश कर चुका है। नाउ अभी हमें यह पता नहीं है कि क्या ये मेन हेलीकॉप्टर था या नहीं। ईरान के जो इंटीरियर मिनिस्टर है, मतलब कि जो इनके गृह मंत्री है, जब इनसे पूछा गया, इन्होंने कहा कि देखिए सर्च और रेस्क्यू यूनिट्स अभी तक लोकेशन पे आई नहीं है जहां पर क्रैश हुआ है। वेदर कंडीशंस वहां पर बहुत ज़्यादा ख़राब है, विजिबिलिटी पाँच मीटर से भी कम है, तो आप इमेजिन कर सकते हैं ढूंढ पाना कि कहाँ पे हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है, हार्ड लैंडिंग कहाँ पर हुई है हेलीकॉप्टर की, ये ढूंढ पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहने वाला है। अभी मैं आपको लोकेशन भी दिखाऊंगा, पूरा एक फॉरेस्ट एरिया है वो, वहाँ पे काफ़ी डेंस फॉग रहती है। तो देखिए इस हेलीकॉप्टर को ढूंढ पाना बहुत ही मुश्किल रहने वाला है। और ईरान के लिए मैं कहूँगा एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी इसलिए हो सकती है क्योंकि ना सिर्फ इनके प्रेसिडेंट, पॉसिबिलिटी है, अगेन मैं यहाँ पर यह भी कह दूं, एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि ये दोनों बच भी गए हो, मगर जो News सामने आ रही है उससे ये लग रहा है कि ईरान ने ना सिर्फ अपना प्रेसिडेंट खो दिया है, पॉसिबिलिटी है कि ईरान के जो विदेश मंत्री हैं आमिर अब्दोलियान, जो रिसेंटली इंडिया में भी आए थे, जयशंकर साहब से मिले थे, ये भी उस हेलीकॉप्टर में थे जिसकी quote and quote hard landing हुई है ईरान में। ना एक क्वेश्चन यहाँ पे आप ये भी रेस कर सकते हैं कि कितनी अजीब बात है कि एक ऐसा इलाका जहां पर प्रॉपर कनेक्टिविटी भी नहीं है कि जल्दी से रेस्क्यू टीम पहुंच पाए, वहां पे एक ही हेलीकॉप्टर में ईरान के प्रेसिडेंट और इनके विदेश मंत्री दोनों बैठे थे और बताया जा रहा है मोस्ट प्रॉब्ली वही हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। कितनी अजीब बात है। और ये सब हुआ कहाँ पे? देखो जो लोकेशन है ना वो देखकर काफ़ी बार क्वेश्चन यहाँ पे उठते ही हैं कि ईरान की जो गवर्नमेंट है, जो इनकी एडमिनिस्ट्रेशन है, ये कर क्या रही थी। क्योंकि यहाँ पे आप देख पाओगे अज़रबैजान और ईरान की बॉर्डर के पास में ना एक बहुत ही बड़ा फॉरेस्ट एरिया है दिजमार के नाम से। ये जो लोकेशन आप देख रहे हैं इसे दिजमार फॉरेस्ट एरिया कहा जाता है। तो यहाँ पर देखिए ईरान के प्रेसिडेंट और इनके विदेश मंत्री दोनों गए थे एक डैम की इनॉग्रेशन करने के लिए। यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है ईरान और अज़रबैजान दोनों ने मिलकर इनॉग्रेट किया है एक डैम को जिसका नाम है किज कुलासी डैम। ना मुझे यहाँ पर एक बात ऐड करनी पड़ेगी, ईरान और अज़रबैजान के रिलेशंस वैसे अच्छे नहीं हैं, काफ़ी बार दोनों कंट्रीज एक दूसरे को धमकियां देती रहती हैं और इसराइल के हमेशा इंटरेस्ट में रहता है कि अज़रबैजान हमेशा अपना एंटी ईरान स्टांस एक्टिव रहे। एक्चुअली इसराइल ने काफ़ी बार अज़रबैजान को वेपन्स भी सप्लाई किए हैं ताकि ईरान के अगेंस्ट ये कुछ ना कुछ प्रॉक्सीज बिल्ड करते रहे। अब अजीब बात देखिए, एक ऐसे टाइम में जब अज़रबैजान और ईरान अपने डिफरेंसेस भुलाकर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डैम को कर रहे थे इनॉग्रेट, जिसका फायदा ऑब्वियसली अज़रबैजान की पॉपुलेशन को भी होगा, ईरान की पॉपुलेशन को भी होगा। इस डैम को इनॉग्रेट करने के लिए ईरान के प्रेसिडेंट और अज़रबैजान के प्रेसिडेंट दोनों यहाँ पर मौजूद थे। जैसे ही मीटिंग होती है, ईरान के प्रेसिडेंट वापस जा रहे होते हैं, रास्ते में ही ये हेलीकॉप्टर क्रैश की न्यूज़ सामने आ जाती है। ना मैं अगेन यहाँ पर कहूँगा, अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी भी कंफर्म्ड हुआ नहीं है कि ईरान के प्रेसिडेंट की डेथ हुई है या नहीं हुई है, बट डेफिनेटली एक बार को क्वेश्चन रेज किया जाएगा कि क्या ईरान के प्रेसिडेंट और इनके विदेश मंत्री को मारने की कोशिश की गई थी, क्या ये सब वेल प्लान्ड था। और ऑब्वियसली जो मैंने यहाँ पर बात बोली है ये सिर्फ मैं नहीं सोच रहा, पूरी दुनिया सोच रही है। इसलिए दुनिया भर में आज के समय दो हैशटैग ट्रेंड करना स्टार्ट कर चुके हैं, एक ईरान, दूसरा MOSSAD. क्या ये MOSSAD ने किया है? अगेन इसके बारे में हमें ना कुछ समय बाद ही एक प्रॉपर आइडिया लग पाएगा, क्योंकि अभी एज ऑफ now जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, एक रिपोर्ट ये भी सामने आई है कि जहां पे हेलीकॉप्टर का क्रैश हुआ है वो एरिया इतना ज़्यादा कवर्ड है फॉग से कि रेस्क्यू टीम भी वहां पर पहुंच नहीं पा रही। यहाँ पे आप देख पाओगे ये वीडियो सामने आई है, ये रेस्क्यू टीम की है। आई मीन आप इमेजिन कर सकते हैं इतनी ज़्यादा कम विजिबिलिटी के साथ ढूंढ पाना कि कहाँ पे हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ। और अगेन यहाँ पे मुझे यही बोलना पड़ेगा, जो हेलीकॉप्टर है उससे भी कोई मैसेजेस, कुछ रिपोर्ट्स आ नहीं रही, वो भी बिल्कुल साइलेंट है। तो देखना होगा कि इवेंचुअली यहाँ पर होता क्या है। उम्मीद यहाँ पर हम यही करेंगे ऑब्वियसली कि कुछ फेटलिटीज़ ना हो, किसी की डेथ ना हुई हो, बट अगर ये रिपोर्ट आ जाती है, ये न्यूज़ कंफर्म हो जाती है कि ईरान ने ना सिर्फ अपना प्रेसिडेंट, अपना विदेश मंत्री भी खो दिया है, ऑब्वियसली इसका एक जियोपॉलिटिकल इम्पैक्ट भी देखने को मिलेगा। हमें एक ज़्यादा अग्रेसिव ईरान दिख सकता है अगेंस्ट इसराइल। वहाँ पे ऑब्वियसली ईरान में इस बात को लेकर काफ़ी शक उठेगा कि क्या MOSSAD ने ये सब प्लान करके किया है, क्योंकि अगेन जिस सीक्वेंस में चीज़ें हुई है ना, तो शक तो बिल्कुल सामने आता है यहाँ पे। तो आने वाले समय में अगर कुछ कंफर्मेशन सामने आती है कि ईरान के प्रेसिडेंट बच गए या फिर genuinely he is dead now, इससे रिलेटेड भी मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। फाइनली आपसे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछूंगा इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड। यूनाइटेड नेशंस ने पहले कहा था कि इंडिया की इकोनॉमी इतना ज़रा ग्रो नहीं कर पाएगी, मगर रिसेंटली इन्होंने डेटा देकर कहा है कि नहीं, 2024 में भारत की इकोनॉमी रोर करने वाली है, बहुत ज़्यादा ये ग्रो करेंगे। तो आपको बताना है कि रिवाइज्ड एस्टिमेट्स क्या हैं इंडिया की जीडीपी ग्रोथ को लेकर बाय यूनाइटेड नेशंस। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस 6.9 परसेंट, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, छह परसेंट या पाँच परसेंट। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, studyiq का बैच एट स्टार्ट होने वाला है। इसका मतलब यह है कि 20 मई से पहले आप अगर studyiq का upsc कोर्स परचेज करते हैं तो एक सिस्टमैटिक तरीके से एक बैच के अंडर आप अपनी तैयारी शुरू कर पाओगे। क्लास वन से आपकी तैयारी होगी विद प्रॉपर डिसिप्लिन। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक upsc ऑफलाइन और ऑनलाइन कोर्स का। अगर आप ऑनलाइन कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। और यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है studyiq UPSC बैच एट। ये बैच 20 मई से स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद एनरोलमेंट यहाँ पर बंद हो जाएगी। लिमिटेड नंबर ऑफ सीट्स होती है। तो अगर आप प्रॉपरली upsc 2025 के लिए तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि प्रीलिम्स आपको पता होगा मई 25 2025 में होंगे, तो उसके लिए अगर एक प्रॉपर तैयारी करनी है तो ये कोर्स आप कर सकते हैं परचेज। वैलिडिटी होगी इसकी 30 महीने की। इस कोर्स में आपका प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों पार्ट्स को प्रॉपरली कवर किया जाता है। वन टू वन मेंटरशिप आपको मिलेगी, उसके अलावा फिजिकल बुक्स भेजी जाएंगी आपके घर में। और ये जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, you do not have to pay this price. Simply यहाँ पर कोड डालिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। हजार रुपए से भी कम पर मंथ पे करके आप घर बैठ के प्रॉपरली upsc एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं विद studyiq's लाइव क्लासेस। तो जो ये P to I बैच है, याद रखिएगा ये डेट 20 मई से स्टार्ट होने वाला है। उससे पहले आप इसको परचेज करके एक प्रॉपर डायरेक्शन के साथ अपने upsc एग्जाम की एक तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.